आप देखी सकते हैं यह पहला टर्म क्या है यह 2 है और D क्या हो जाएगा, D है, A2-1 जो की हो जाएगा, 7-2 जो की हो जाएगा, 5 और N कितना दे रखा है, 10 तबस कितना दे रखा है, 10 तो आपने अभी फॉर्मुला पढ़ाता है, SN क्या होता है, SN होता है आपका N by 2, 2A plus N minus 1 into D, हैना, तो N, N कितना है, 10, just value put करनी है, तो 10 by 2, हैना, 2 into A, A कितना है 2, तो 2 into 2, plus N minus 1, तो N minus 1 मतलब 10 minus 1 into D, D कितना है, 5, यहां पे आएगा 5, तो यह हो जाएगा, 10 by 2, that is 5, 2, 2 जा 4, plus 9, 5 जा 45, तो 45 और 4, 49, तो 5 into 49, जो की आएगा आपका, 245, तो इसका answer जाएगा, तो कितना आजाएगा, 245, मतलब 2 plus 7 plus 12, अप्टो 10 terms तका आप जाओगे, तो कितना आपको देगा result, 245, अब हम आजाते हैं, second part पे, second part भी को जिसी तरह से, ठीक है, यह first part तो हो गया, second part पे जो first term है, a, वो है minus 37, d जो है, वो है आपका a2 minus a1, a2 के है minus 33, minus 33, तो minus 33, minus a1, a1 कितना है, minus 37, है न, यह हो जाएगा, minus 33 plus 37, क्योंकि minus और minus plus हो जाएगा, 37 से 33 जाएगा, तो 4 बचेगा, तो b आया 4, और n, n कितना दे रगा है, कितने terms तर जाना है, आपको 12 terms तर, तो n यहां पे कितना हैगा, 12, ओके, तो अब आपको पता है कि कौन सा फर्मोट लगाना है, sn जो कि होता है, n by 2, 2a plus n minus 1 into d, ओके, तो sn equals 2, n by 2, तो n कितना 12, that is 12 by 2, 2 into a, a कितना हैगा, minus 37, plus n minus 1, that is 12 minus 1 into d, that is 4, ठीक है, just value put करें, और कुछ नहीं किया, a की, n की और d, फर्मुले के अंदर और कुछ नहीं किया, तो यह तो पता है, यह तो पता है, यह 2, 6 है, तो यह हो जाएगा, 6, 2 into minus 37, तो होगा, minus 74, plus, 12 minus 1, कितना, 11, 11, और 11, फोर्जा, 44, तो यह आजाएगा, 44, तो minus 74 और 44, कितना आएगा, minus 30, तो 6 into minus 30, तो यह आएगा, minus 180, तो answer कितना आएगा, minus 180, आप इसको अगर 12 terms तक add करेंगे, इस AP को, तो आपको कितना result मिलेगा, minus 180, okay?